हाय गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को UTR Number कैसे ट्रैक किया जाता है इसके बारे में बतलाएंगे। आमतौर पे कुछ ऐसा होता है कि जब आप पेमेंट ट्रांजैक्शन करते हैं तो वो चाहे phonepe हो, चाहे googlepay हो, चाहे paytm हो या चाहे सेंट मोबाइल हो या मोबाइल बैंकिंग के द्वारा नंबर पे या अकाउंट पे पेमेंट ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपका पेमेंट रॉन्ग नंबर ऐड करने की वजह से दूसरे व्यक्ति के पास चला जाता है, या पेमेंट फेल्ड हो जाता है या पेमेंट होल्ड हो जाता है। ऐसे जितने भी प्रॉब्लम है आज की इस वीडियो में मैं क्लियर करूंगा। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि यूटीआर का मतलब क्या होता है। यूटीआर का फुल फॉर्म होता है unique transaction reference number. UTR का दूसरे शब्द में बोले तो रेफर टू एनईएफटी या आरटीजीएस ट्रांजैक्शन नंबर को सूचित करता है। एनईएफटी या आरटीजीएस के द्वारा आप दूसरे अकाउंट में पेमेंट सेंड करते हैं तो एक UTR Number जनरेट होता है, जिसका अर्थ होता है कि आप पेमेंट उस अकाउंट में भेजा जा चुका है। अब जानते हैं एनईएफटी और आरटीजीएस क्या होता है। इसके बारे में मैं आप लोगों को बताएंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए आप लोगों को हम शॉर्ट में बतलाते हैं। एनईएफटी क्या फुल फॉर्म होता है? नेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स फंड ट्रांजैक्शन। और आरटीजीएस का फुल फॉर्म होता है रियल टाइम ग्रोस सेटलमेंट। अब जानते हैं कि यूटीआर को आप ट्रैक करने का दो मेथड होता है। नंबर वन, अगर आप रॉन्ग मोबाइल नंबर पर पेमेंट ट्रांजैक्शन कर चुके हैं तो आप उस मोबाइल नंबर पर फ़ोन करके बात कर सकते हैं कि भाई आपके मोबाइल नंबर पर गलती से आपका पेमेंट ट्रांजैक्शन हो गया है, आप कृपया करके आप उस पेमेंट को आप रिटर्न कर दें। नंबर दो, अगर आप UTR Number को आप अपने बैंक में ले जाकर मैनेजर से बोलेंगे कि इस UTR Number Ko Track करना है तो ही ट्रैक हो सकता है। आप सोच रहे होंगे कि खुद से क्यों नहीं कर सकते हैं, तो सीधी सी बात है कि नहीं, आप नहीं कर सकते हैं। यह इलीगल है, क्योंकि जो भी पेमेंट ट्रैक करेगा वो बैंक वाले ही करेंगे, आप नहीं कर सकते हैं। तो बस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।